नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं जन्म कुंडली अध्ययन करने के लिए। एक जन्म कुंडली लेकर के आप सबके सम्मुख उपस्थित हूं। आइए मिलकर इस जन्म कुंडली का अध्ययन करेंगे। ये जन्म कुंडली है बंटी वर्मा जी की। फ्री जन्म कुंडली अध्ययन के लिए जिन चार जन्म कुंडलियों का चुनाव हुआ था उसमें से यह पहली जन्म कुंडली है। जन्म की तारीख 15 अगस्त 1981 और जन्म का समय है सुबह चार बजकर के पचास मिनट, मोगा, पंजाब। शनिवार के दिन जन्मे, श्रवण नक्षत्र के तृतीय चरण में, देवगण मकर राशि, शनि है राशि, कर्क लग्न की कुंडली बनती है इनकी और जैसा कि मैंने कहा मकर राशि। प्रिय दर्शकों, यहां कुंडली अध्ययन करना प्रारंभ करूं उससे पूर्व कल रविवार है और जैसा कि आप सभी जानते हैं मैं रहूंगा लाइव आपके लिए, आपकी जन्म कुंडली अध्ययन के लिए, आपके सवालों का जवाब देने के लिए। तो आपकी भी हाजिरी आवश्यक है क्योंकि बिना आपके मेरा क्या काम। तो कल आना ना भूलिएगा अपनी जन्म कुंडली के साथ, अपने सवालों के साथ। अब आइए इनकी जन्म कुंडली का हम सभी मिलकर अध्ययन करते हैं। कर्क लग्न कैसा लग्न है? तो चंद्रमा से प्रभावित, भावुक, भावना प्रधान, भावनाओं में बहने वाले, बहुत जल्दी औरों पर विश्वास कर लेने वाला यह जातक, और तो और कई बार आलसी भी होने वाला यह जातक। लेकिन लग्न के पति लग्न जाकर के सप्तम में बैठकर अपने ही नक्षत्र में, शनि की राशि में अपने नक्षत्र में, श्रवण नक्षत्र में चंद्रमा बैठ करके उन्नीस अंश छत्तीस कला अत्यंत बलवान होकर लग्न को देख रहे हैं। अब यहां देखा जाए तो इनकी कुंडली में सूर्य और राहु दो ग्रह लग्न में ही बैठे हैं, चंद्रमा है केतु के साथ। सूर्य जो कि 28 अंश 27 कला के साथ बैठे हुए हैं और ये सूर्य बैठे तो जन्मांक चक्र में लग्न में दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन फल दे रहे हैं कुंडली में धन भाव का, यानी कि अपनी ही राशि का वो फल दे रहे हैं, धन भाव का वो फल दे रहे हैं। अब इसके बाद इनकी कुंडली में ग्रहों की स्थितियों को जरा एक नजर और देख लें। सबसे पहले तो बता दूं कि पहला प्लस पॉइंट कर्क लग्न, ये जल तत्वीय लग्न है और इनकी जो राशि है ये भूमि तत्व की राशि है। तत्व में तो एकता सामंजस्य बैठ जाएगी क्योंकि भूमि और जल का सामंजस्य हो सकता है। अब देखा जाए तो इनकी कुंडली में धन भाव में बुध बैठे हैं मघा नक्षत्र में, तीन अंश बाईस कला बाल अवस्था में। इसके बाद पराक्रम स्थान में आ जाइए, शुक्र, शनि और गुरु, ये तीन तीन ग्रह बैठे हैं। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र जो कि सूर्य का नक्षत्र है, यहां पर बैठे हैं शुक्र दो अंश छह कला के साथ नीच राशि में। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि तृतीय, छठवें, आठवें और बारहवें भाव में नीच भंग माना जाता है। वैसे भी ये उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में बैठे हैं। अब इसके बाद बता दूं कि ये मृत अवस्था में है क्योंकि कन्या राशि जो है ये सम राशि है और सम राशि में होने के कारण ये मृत अवस्था में है। बात आती है शनि और गुरु की, दोनों के दोनों हस्त नक्षत्र में बैठे हुए हैं और हस्त नक्षत्र में होने के कारण जो कि चंद्रमा का नक्षत्र है और चंद्रमा जाकर के शनि की राशि में बैठे हुए हैं। मंगल इनकी कुंडली में पुनर्वसु नक्षत्र में है, गुरु के नक्षत्र में 24 अंश 44 कला, और ये विषम राशि में बैठे हैं, अतः मृत अवस्था में है। सामान्य से इनके कुछ प्रश्न हैं, इनके प्रश्नों की तरफ आइए हम चलते हैं और एक एक करके इनके बारे में आपको मैं बता देता हूं। इनका, इनका सबसे पूर्व कथन कि इनकी शिक्षा पूर्ण नहीं हो पाई, कारण वर्तमान समय में इनको गुरु की महादशा चल रही है जो दो, 2009 से चल रही है। 9 वर्ष की इनकी मात्र अवस्था थी तब इनको राहु की महादशा आ गई। राहु लग्न में बैठकर शिक्षा भाव पर अपनी दृष्टि डाल रहे हैं। शिक्षा भाव के मालिक बारहवें भाव में, भाव में जाकर के मृत अवस्था में बैठे हैं और साथ ही साथ अपने ही घर से छठवें आठवें का संबंध वो बना रहे हैं। सो शिक्षा राहु की महादशा के कारण श्रेष्ठतापूर्वक पूर्ण नहीं हो पाई। हालांकि बिल्कुल ये निरक्षर नहीं है, इन्होंने एक हद तक बीकॉम कर रखा है और सेकेंड ईयर में ही इनकी पढ़ाई छूट गई, यानी बीकॉम के सेकेंड ईयर में जाकर के इनकी पढ़ाई पूरी नहीं हो पाई। वर्तमान समय में चेन्नई के किसी कंपनी के साथ जुड़ करके ये कार्य कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं और वर्तमान में ये मोगा पंजाब में ही है और साथ ही साथ प्रॉपर्टी डीलिंग का भी ये कार्य करते हैं। शादी विवाह हो चुका है, दाम्पत्य जीवन से सुखी हैं, संतति है इनको, पुत्र और पुत्री दोनों का सुख इनको प्राप्त है। अब आइए इनके प्रश्न की तरफ चलते हैं। ये जग पूछना चाहते हैं कि जॉब छोड़कर बिजनेस करना चाहता हूं, तो आइए देखते हैं इनकी कुंडली में बिजनेस है कि नहीं। सबसे पहले तो आपको बता दूं, आप कर्क लग्न के हैं, भावुक हैं, भावना प्रधान हैं, बहुत जल्दी दूसरों पर की बातों में आ जाते हैं, देवगण के भी हैं, इसलिए कई बार छले जाएंगे। लेकिन अगर आप व्यापार करना चाहते हैं, इसमें कोई संशय नहीं। बुध आपकी कुंडली में 3 अंश 22 कला जो व्यापार के कारक हैं, धन भाव में जाकर के बैठे हैं। व्यापारेश आपकी कुंडली में जाकर के पराक्रम भाव में और कर्म के मालिक जाकर के कुंडली के 12वें भाव में बैठे हैं। कर्म के मालिक जाकर के 12वें भाव में होने के कारण आपके जीवन काल में कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहेगी। आगे इन्होंने ऐसा प्रश्न भी पूछा है कि कोई भी काम विलंब से होता है, 99% होकर के रुक जाता है, ऐसा क्यों? तो इसके पीछे का रीजन, आपकी कुंडली में कर्म स्थान का मालिक जाकर के 12वें भाव में बैठा, वैसे तो अपने घर से ये जाकर के पराक्रम में बैठे, लेकिन कर्म का मालिक आपके लिए अगर विचार किया जाए तो कर्म का मालिक जाकर के कुंडली के 12वें भाव में बैठ गया। एक दूसरा, शनि की 10वीं दृष्टि कर्मेश पर पड़ने के कारण प्रत्येक कार्य विलंब से और होते होते रह जाना, यह शिकायत जो आपको हो रही है इसी के कारण हो रही है। अब इसके बाद बारी आगे अगर देखा जाए तो इनका जो प्रश्न था कि जॉब से ये बिजनेस की तरफ जाना चाहते हैं, इसमें कोई संशय नहीं। वर्तमान समय में इनको गुरु की महादशा चल रही है। गुरु की महादशा 16 वर्ष की होती है, 2009 से चल रही है, 2025 तक चलेगी और अभी मध्य अवस्था को पार करके 17 के बाद इनकी कुंडली में आगे की तरफ बढ़ रही है, यानी 8 साल अभी बाकी हैं गुरु की महादशा के। अब जरा गौर करिए, गुरु कुंडली में कहां कहां के फल दे रहे हैं, तो इनकी कुंडली में गुरु षष्ठम और भाग्य के फल दे रहे हैं। तो पहला षष्ठम का वो फल दिए, अब फल देंगे भाग्य का। इनका यह मानना है कि गुरु की महादशा में सब कुछ ठीक रहा। गुरु जाकर के कुंडली में बैठे हैं कहां? तो बुध की राशि में। बुध की राशि में वैसे तो वो मित्र अवस्था में नहीं थे, लेकिन तात्कालिक मित्रता होने के कारण मित्र कहे गए और यहां पर बैठ करके अपने ही घर पर भाग्य भाव पर अपनी दृष्टि डाल रहे हैं। अतः जातक को ये श्रेष्ठ बलवान बना देंगे। जरा गौर करिए, भाग्य का मालिक भाग्य को देख रहा है, लग्न का मालिक लग्न को देख रहा है। ये अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति इनकी कुंडली में हुई। तो बिजनेस करना चाहते हैं, प्रेम से करें, कहीं कोई संशय नहीं। गुरु की महादशा में शुक्र का अंतर चल रहा है। बिजनेस प्रारंभ करने के लिए अगर देखा जाए तो कहीं कोई संशय नहीं, तैयारी पहले कर लीजिए, पूरी तरह तैयार हो जाइए, क्योंकि आप, मैं पुनः दोहराऊंगा, कर्क लग्न के हैं और अगर इस लग्न से देखें तो आपकी कुंडली में पराक्रम क्या कहता है? सामंजस्य, बैलेंस, मैनेज करना सीख लीजिए, आपको इस जीवन काल में असफलता का मुंह नहीं देखना पड़ेगा। मकर राशि है इनकी, अब राशि से गुरु परिवर्तन करके आ गए इनके वृश्चिक राशि पर इस समय है, तो जरा देखिए, मकर, कुंभ, मीन, मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक राशि से ग्यारहवें हो गए गुरु। अब ये गुरु जबरदस्त इनके लिए लाभदेयी सिद्ध होंगे, सो व्यापार के लिए बिल्कुल तैयार हो जाइए। लेकिन बुद्धिमान व्यक्ति कौन? बुद्धिमान व्यक्ति वो जो एक पैर से चलता है। अब एक पैर से चलने का क्या तात्पर्य? एक पैर से चलने का तात्पर्य यह है कि आप बिजनेस, नौकरी में रहते हुए बिजनेस की तैयारी कर लीजिए, और जब बिजनेस आपका तैयार हो जाए, आप तैयार हो जाएं बिजनेस करने के लिए, तभी नौकरी को बाय बाय करिए, अलविदा करिए। नौकरी तब तक नहीं छोड़नी है। नौकरी में रहते हुए व्यापार की पूरी तैयारी कर लीजिए, क्योंकि आप मकर राशि के हैं, चल रही है साढ़े साती। अब साढ़े साती भी कई बार फितूर मन में डाल देती है, क्योंकि चंद्रमा ग्रहण से ग्रसित हैं। आपकी कुंडली में कर्म के मालिक जाकर के बारहवें में कमजोर होकर के बैठे हैं और कर्मेश पर शनि की दृष्टि पड़ रही है, तो ये एक कारण बन जाएगा कि आपसे नौकरी भी छुड़वा दे और बिजनेस में आपको सफल ना होने दे। इसके लिए क्या करें कि आप तैयारी कर लीजिए, बिजनेस को थोड़ा सा आगे बढ़ा लीजिए, इसके बाद ही नौकरी को छोड़िएगा। साढ़े साती कई बार मन में फितूर डाल करके, ऐसा उतावलापन डाल करके आपसे गलत निर्णय करा देती है और बाद में आपको पछताना पड़ता है। आगे इन्होंने पूछा है कि ऋण लेकर बिजनेस करना उचित होगा या नहीं। आपकी कुंडली में ऋण भाव के मालिक बनते हैं गुरु, जाकर के कुंडली के पराक्रम भाव में बैठे हैं। अगर ऋण से गुरु की दृष्टि स्थिति देखें तो वो कैसा बनते हैं, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12। अब देखा जाए तो गुरु दसम कर्म स्थान में बन रहे हैं और लग्न से देखें तो गुरु पराक्रम में, ऋणेश जाकर के पराक्रम में बैठे हैं, ऋण से देखें तो जाकर के कर्म में बैठे हैं। क्या कहना चाहता है ये? अगर आप मैनेजमेंट सही तरीके से कर सकते हैं, कर लेते हैं और अपने पैसे को सही जगह पर सही काम में इन्वेस्ट कर लेते हैं, तो आप बड़े प्रेम से ऋण लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। मंगल की दृष्टि यहां पर पड़ रही है, मंगल वैसे कमजोर है। मैंने कुछ दिन पूर्व बताया था कि अगर ग्रह मृत हो तो उसका प्रभाव बड़ा नगण्य सा होता है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, बड़े प्रेम से ऋण लीजिए और ऋण लेकर के व्यापार करिए। हां, पैसे फंसने की संभावना तब भी बना देते हैं ये मंगल, लेकिन मैं फिर से कहूंगा कि प्रेम से आप ऋण ले सकते हैं, भावुकता में निर्णय मत लीजिएगा, दूसरों पर विश्वास करके कोई कदम मत उठाइएगा। यहां देखा जाए तो आपकी कुंडली में पार्टनर भाव का मालिक जाकर के पराक्रम भाव में बैठा है, पार्टनर भाव पर गुरु की दृष्टि है, लेकिन ग्रहण भी लगा हुआ है। जब तक कोई सर्वश्रेष्ठ पार्टनर ना मिले पार्टनरशिप में बिजनेस मत कीजिएगा, अपने अकेले करिएगा और अकेले करके ही सफलता लीजिएगा। जरूरत पड़े तो पत्नी का सहयोग ले सकते हैं, बाकी किसी और के पार्टनरशिप में जाने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं। इनका अगला जो प्रश्न है, इन्होंने किया कहा है कि गुरु की महादशा में इनको सब कुछ मिल गया, क्या आने वाली शनि की महादशा भी इनके लिए ठीक रहेगी, ये जानना चाहते हैं। तो सबसे पहली बात, भाग्येश की महादशा थी, भाग्येश ने आपको सब दे दिया, तो क्या शनि अच्छा नहीं देंगे? आइए देखते हैं। शनि आपकी कुंडली में पराक्रम भाव में बैठे हैं और अगर उनकी राशि को देखा जाए तो केंद्र में उनकी एक राशि है। गौर करिएगा, परसों दिन आपको यह सूत्र दिया था कि केंद्र में अगर पापग्रह की राशि हो तो वो जहां भी बैठेगा श्रेष्ठ फल देगा। शनि जाकर के पराक्रम भाव में बैठे हैं, निश्चय ही आपके लिए शनि की महादशा भी ठीक होगी, क्योंकि शनि कहां बैठे हैं तो हस्त नक्षत्र में बैठे हैं, चंद्रमा के नक्षत्र में। शनि आपके लिए फल देने वाले होंगे, भाग्य भाव पर उनकी दृष्टि है। गुरु और शनि का जो संबंध है वो न शत्रु है न मित्र है, सम है। तो उस अवस्था में भाग्य भाव पर जो उनकी दृष्टि होगी आपको कतई नुकसान करने वाली नहीं होगी, वरन विलंब से आपको मिलेगा, इसके लिए घबराइएगा मत। तो एक बात तो तय करा देता हूं, शनि की महादशा के लिए तैयार रहिए। शनि फल कहां का दे रहे हैं तो कुंडली में सप्तम और अष्टम का, अष्टम का फल दे रहे हैं, इसीलिए घबरा मत जाइए कि ये सब कुछ नुकसान कर देंगे। आठवें से आठवां होकर के बैठे हैं, आठवें से आठवां है, तो स्वास्थ्य में थोड़ी समस्या खड़ी अवश्य करेंगे, लेकिन शनि जान लेते नहीं, जान देते हैं, यानी आयु बढ़ाने वाले होते हैं, डरने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। यहां यह जरूर कहूंगा कि थोड़ी सी हड्डियों में दर्द वगैरह की शिकायत दे देंगे, पेट से संबंधित तकलीफ आपको नॉर्मली हो जाता होगा, तो इससे जरा सावधान रहिएगा। आगे इन्होंने पूछ कहा भी है कि 15 अगस्त 2017 के बाद से घबराहट, प्रेशर, बेचैनी होती है, भ्रमात्मक रोग इनको ऐसा हो रहा है। इसके पीछे का रीजन, ये जो गुरु हैं आपके रोगेश हैं, रोगेश होकर के जाकर के बैठे हैं पराक्रम भाव में, पराक्रम भाव में बैठे हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि इसके बावजूद कहूंगा कि डरने की कोई आवश्यकता नहीं। आपको अभी वर्तमान समय में चूंकि शनि की साढ़े साती प्रारंभ हो गई है 26 अक्टूबर 2017 से, वैसे तो 26 जनवरी 2017 को ही साढ़े साती लग गई थी, लेकिन शनि के वक्री हो जाने के कारण, शनि के वक्री हो जाने के कारण आपको साढ़े साती अक्टूबर के बाद आई, तो थोड़ा सा परेशानी, अब घबराहट, मानसिक टेंशन इत्यादि हो रहा होगा। मैं कहूंगा भगवान की शरण में आइए, कोई समस्या नहीं होगी। आगे बढ़ जाते हैं।
इन्होंने पूछा है कि आने वाले समय में कोई बड़ी बीमारी होने की संभावना तो नहीं। जहां तक मैं आपकी कुंडली को देख रहा हूं, रोग भाव की वैसी कोई बहुत बड़ी स्थिति मेरे नजर में नहीं आती कि कोई बहुत बड़ा रोग आपको हो जाए। हां, जरा खान पान का ख्याल रखिएगा, पेट से संबंधित शिकायत होगी, मानसिक अशांति होगी क्योंकि चंद्रमा पीड़ित हैं। सूर्य ग्रहण से दिखाई तो पड़ रहे हैं ग्रहण में ग्रसित बाल अवस्था में, लेकिन वो फल दे रहे हैं धन भाव का, तो अतः चंद्रमा ही यहां पीड़ित दिखाई पड़ रहे हैं, मन को अशांत कर रहे हैं। वैसे तो ये तात्कालिक मित्रता में नहीं है, सो थोड़े कमजोर बन रहे हैं, तो इसके लिए कहूंगा शिव जी की आराधना कर लीजिएगा, तो ये जो मानसिक अशांति, घबराहट, डिप्रेशन, ब्लड प्रेशर या किसी भी तरह की जो आपको परेशानी हो रही है, ये भगवान शिव की आराधना से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आपको चिंतित होने की कोई आवश्यकता नहीं। इन्होंने पूछा है कि परिवार के साथ संबंध कैसे होंगे। आइए कुंडली के द्वितीय भाव में कुटुंब भाव का मालिक जाकर के लग्न में बैठ करके फल दे रहा है कुटुंब का ही। कुटुंब भाव में बुध बैठे हैं, आपको बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं। किसी पापक ग्रह की दृष्टि कुटुंब भाव पर बिल्कुल नहीं है, सो आपको कतई चिंता करने की आवश्यकता नहीं। कुटुंब के साथ संबंध ठीक ठाक रहेगा, इसमें कहीं कोई समस्या नहीं। यहां एक बात अवश्य कहना चाहूंगा कि अपने पत्नी का स्वास्थ्य जरूर जरा ध्यान में रखिएगा, उनको स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी हो सकती है। कई बार शनि छोटे मोटे रोग दे देते हैं, तो जरा सा स्वास्थ्य में उनके ध्यान आपको रखना होगा। वैसे गुरु की दृष्टि है, कुछ भी नहीं होने देंगे, पर ध्यान रखिएगा। यहां एक और बात आपको बता दूं कि यहां पर आपकी कुंडली में अगर देखा जाए तो गुरु की जो दृष्टि यहां पर पड़ रही है और केतु का की दृष्टि संबंध यहां बन रहा है, गुरु और केतु का दृष्टि संबंध, कई बार आपको कार्य क्षेत्र में बेहतर करने के बावजूद क्रेडिट कम मिलेगा। क्यों? क्योंकि सूर्य भी आपका थोड़ा कमजोर है, तो इसके चलते क्रेडिट थोड़ा आपको कम मिलेगा। घबराइए मत, सूर्य की नित्य आराधना प्रारंभ कर दीजिए, भगवान सूर्य नारायण की नित्य आराधना करिए, फिर देखिए यश, मान, पद और प्रतिष्ठा तो मिलनी ही मिलनी है। अब इन्होंने आखिर में पूछा है कोई उपाय बताइए जो ये करें, रत्न भी बता दीजिए। तो देखिए सबसे पहले तो आपको बता देता हूं, कर्क लग्न की ये कुंडली है। यहां पर सर्वाधिक कारक ग्रह की यदि बात करूं तो गुरु सर्वाधिक कारक ग्रह बनते हैं, मंगल सर्वाधिक कारक ग्रह बनते हैं और चंद्रमा खुद सर्वाधिक कारक ग्रह बनते हैं। तात्कालिक मैत्री में तो वैसे वो शत्रुता में है, ग्रहण में है। तो आपको सबसे पहले कहूंगा कि हो सके तो सोमवार के सोमवार शिव जी को जाकर के दूध चढ़ाइए, केवल दूध। पूर्णिमा का व्रत कर लीजिए और प्रत्येक पूर्णिमा को व्रत करके सायंकाल चंद्रमा को दुग्ध से अर्घ प्रदान कर दीजिए, चंद्रमा को थोड़ा बल दीजिए, चंद्रमा को सबसे ज्यादा बल दीजिए। तो हो सके तो चंद्रमा का मंत्र भी जप सकते हैं। शिव जी की आराधना करने से चंद्रमा अपने आप ठीक हो जाते हैं। मंगल का रत्न पहनने के लिए नहीं कहूंगा तो हनुमान जी की आराधना कर लीजिए, हनुमान जी आपके इष्ट देवता भी हैं, तो अधिकाधिक बजरंग बाण का पाठ करिए, कम से कम 3 पाठ बजरंग बाण का कर लीजिए। और जब भी कभी समय मिले, कोई बढ़िया मुहूर्त हो तो संकल्प लेकर के 108 बार हनुमान चालीसा का पाठ कर लिया करिए। उससे क्या होगा कि सप्तमेश को बल मिल जाएगा और मंगल को बल मिलेगा। तो मंगल आपको ऐसा नहीं कि कोई नुकसान कर देंगे, आपको डुबा देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, थोड़ी परेशानी तो आपको जरूर कहीं ना कहीं मंगल के कमजोर होने के कारण, शनि की दृष्टि मंगल पर होने के कारण कार्य में जो विघ्न बाधा रुकावट आ रही है उसमें अंतर आएगा। तो हनुमान चालीसा का पाठ जब भी आपको समय मिले 108 बार कर लिया करिए।
रत्न के नाम पर इस कुंडली में मैं केवल एक रत्न की सलाह दूंगा। अगर आप चाहें तो एक चंद्रमा का रत्न धारण करके देख सकते हैं। अगर पेट जन्य रोग न हो, बहुत ज्यादा पेट से प्रभावित आप न हो, पेट का कष्ट न हो रहा हो आपको, तो गुरु आपकी कुंडली में हस्त नक्षत्र में चंद्रमा के नक्षत्र में बैठे हैं, तात्कालिक मित्रता में हैं, तो आप गुरु का रत्न भी धारण करके देख सकते हैं। पहले तो कहूंगा कि लगभग सवा नौ रत्ती का एक टोपाज ले लीजिएगा और टोपाज को तर्जनी उंगली में लगभग एक वर्ष तक धारण करिएगा। भगवान की कृपा से सब ठीक रहा तब आप पोखराज पहनिएगा, पोखराज पर पहले पैसा मत लगाइएगा। तो टोपाज और एक मोती आप धारण कर लीजिए। हनुमान जी की आराधना करिए, शिव जी की आराधना करिए, सूर्य को बलवान बनाइए, क्योंकि बिना आत्मविश्वास सफलता कैसी। इन्होंने पूछा है, एक बात मैं बताना भूल गया कि ये रेस्टोरेंट यानी होटल से संबंधित काम, खाने पीने से संबंधित, अथवा ये ऐसा काम करना चाहते हैं जिससे किराया आता रहे। मैं आपको सलाह दूं कि आप व्यापार जहां भी करना चाहते हैं, शनि संबंधित आपका व्यापार बन सकता है, मंगल से तो नहीं कहूंगा, शनि से ही रिलेटेड आप व्यापार करिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं आपको होने वाली है। व्यापार अगर आप खाने पीने से संबंधित करना चाहते हैं, मेरी तरफ से मना ही नहीं है। इन्होंने कहा कि विवाह इत्यादि के लिए लॉज बना करके और उसे किराए पर देना चाहता हूं, बिल्कुल आप कर सकते हैं, लेकिन शुक्र जरा कमजोर है, इस बात का ख्याल रखिएगा, तो थोड़ी सी दिक्कत आएगी जरूर। लेकिन मैं फिर से कहूंगा कि डरे तो रिजल्ट कैसा लेंगे, सो डरिए मत, संघर्ष कीजिए और संघर्ष करेंगे तो सफलता मिलेगी ही। उपाय मैंने जो गिनती के आपके बताए वही करिए, बाकी कोई और उपाय करने की जरूरत नहीं है आपको। लग्न को बलवान बनाइएगा खूब, जितना अधिक से अधिक हो सके लग्न को बलवान बनाइए। मां का सम्मान कीजिएगा, मां की देखरेख करते रहिएगा। अगर है तो, नहीं है तब तो कोई बात ही नहीं है, मां नहीं है कोई बात नहीं, अगर पिता हैं तो उनका सम्मान करिए। वैसे भी सूर्य आपकी कुंडली में थोड़े कमजोर हैं तो पिता का सम्मान करिए। तो माता पिता में जो हैं, नहीं है तो कोई बात नहीं। शायद मुझे जानकारी दी गई थी कि माता जी का सुख इन्हें ज्यादा नहीं प्राप्त हो पाया है, माता जी इनकी नहीं है, कोई बात नहीं। जो भी है, पिता हैं तो उन्हीं का सम्मान करिए, पिताजी की देखभाल करिए, उससे सूर्य आपके बलवान हो जाएंगे। और कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं, कर्म में प्रवृत्त हो जाइए, नौकरी करते हुए बिजनेस की तैयारी और फिर बाद में बिजनेस। तो प्रिय दर्शकों, ये थी इनकी जन्म कुंडली का अध्ययन। बंटी जी के लिए आप भी अगर कुछ कहना चाहते हैं तो जरूर कहिए, अच्छा कहना चाहते हैं तो जरूर ही कहिए, बुरा कहना चाहते हैं तो मत कहिए, क्योंकि मुझे भरोसा नहीं है बुराई में। अच्छा अगर कुछ आपके दिमाग में आता हो तो जरूर बताइए। पॉजिटिव सकारात्मक सोच इंसान को असफलताओं से लड़ने की क्षमता दे देती है, हर परेशानी से लड़ने की क्षमता दे देती है। जरा गौर करिए, अगर आप बेहतर कर रहे हो और कोई आकर के आपकी कमी निकाल दे, आपको कुछ नेगेटिव बातें बोल दे, नकारात्मक बातें बोल दे, आपका सारा उत्साह ठंडा पड़ जाएगा। तो सकारात्मक विचार, पॉजिटिव विचारधारा लोगों को आगे बढ़ा देती है। तो बस इतना ही इनके लिए आप कर दीजिए, हमारे परिवार के ये सदस्य हैं, इनका लाभ हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। कल लाइव आप सबके सम्मुख आऊंगा, आना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।